हेलो 42, अभिवादन आपका Xzimer के इस नए वीडियो में। अपच, अजीर्ण या इनडाइजेशन को दूर करने के लिए आज बाजार में जितने विकल्प उपलब्ध हैं, शायद किसी और स्वास्थ्य समस्या के लिए इतने सारे विकल्प उपलब्ध नहीं हैं। लेकिन सच ये भी है कि लगभग 80% प्रोडक्ट में हानिकारक तत्व भी मिले हुए हैं। तो सुरक्षित तरीके से आप कैसे पाएं इनडाइजेशन की समस्या से छुटकारा, यही है इस वीडियो का विषय। इस वीडियो से आप जानेंगे इनडाइजेशन के कारण क्या हैं, अपच दूर करने के 5 बेहतरीन उपाय कौन से हैं, अपच दूर करने वाली 7 बेहतरीन आयुर्वेदिक औषधियां कौन सी हैं, ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। आइए अब बात शुरू करते हैं कि आखिर इनडाइजेशन का कारण क्या है। दरअसल इनडाइजेशन कोई बीमारी नहीं है और इस समस्या के लक्षणों के बारे में अब किसी को बताने की भी जरूरत नहीं है, पर इनके कारणों पर चर्चा आवश्यक है। भोजन न पचने के दो प्रमुख कारण होते हैं। पहला कारण है लाइफस्टाइल प्रॉब्लम, यानी ज्यादा भोजन करना, ज्यादा पके हुए भोजन का सेवन, ज्यादा तेल मसाले का सेवन करना, पान, गुटखा, तंबाकू, सिगरेट, शराब, कोल्ड ड्रिंक, दर्दनाशक दवाओं का सेवन, व्यायाम न करना, जल्दी जल्दी या असमय भोजन करना, भोजन के तुरंत बाद पानी पीना, अनिद्रा, तनाव, मोटापा ऐसी लाइफस्टाइल प्रॉब्लम है जिन्हें अपच की जननी माना जाता है। और आइए अब जानते हैं दूसरी समस्या के बारे में, जो है मेडिकल प्रॉब्लम्स। पेट में सूजन, हृदय रोग, पथरी, पैंक्रियाज में सूजन, पेट का कैंसर, आंतों में सूजन व कम रक्त प्रवाह, ये ऐसी स्वास्थ्य समस्याएं हैं जिसकी वजह से आपको अपच हो सकती है। अगर आपको इनमें से किसी वजह से अपच हो रही है तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह पर ही ध्यान देना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं अपच को दूर करने के 5 सरल उपायों के बारे में। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा कि अपच बीमारी नहीं है, इसलिए इसका कोई इलाज भी नहीं है। अपच आपकी गलत लाइफस्टाइल की देन है, अतः आपको अपनी आदतों पर ध्यान देना पड़ेगा। इनमें सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो है डाइजेस्टिव सिस्टम को आराम दीजिए। हमने जब से जन्म लिया है और जब तक हम अपनी आंखें बंद करते हैं तब तक हम खाते ही रहते हैं। विचार कीजिए कि बिना आराम किए आप जब काम नहीं कर सकते तो ये जुल्म अपने डाइजेस्टिव सिस्टम पर आप क्यों ढा रहे हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम को आराम करने के लिए आपको कम से कम 72 घंटे वाटर फास्ट पर महीने में एक बार चले जाना चाहिए। इससे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम आराम करने के साथ साथ स्वयं को डिटॉक्स करके बेहतरीन तरीके से काम करने के लिए सदैव तैयार रहेगा। ध्यान रखिएगा कि यदि आप किसी रोग से पीड़ित हैं तो डॉक्टर की सलाह के बिना वाटर फास्ट आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसके बाद दूसरी चीज है अपने भोजन में परिवर्तन करें। आपको अपने खाने की आदतों में बदलाव लाना पड़ेगा। ज्यादा तला भुना, फास्ट फूड, रात को देर से भोजन करना, जल्दी जल्दी भोजन समाप्त करना और भोजन के तुरंत बाद पानी पीना जैसी आदतों को आपको छोड़ना पड़ेगा। अगर आप अपना पाचन सदैव अच्छा रखना चाहते हैं तो आपको अपने खाने में लगभग 40 ग्राम प्रतिदिन फाइबर खाना पड़ेगा। इसलिए आपको मौसमी फल, हरी पत्तेदार सब्जियां अपने भोजन में शामिल करनी चाहिए। साथ ही ज्यादा पका हुआ भोजन आपको नहीं करना चाहिए। ज्यादा पका हुआ भोजन करने से हमारी आंतों को पचाने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, इसलिए वे धीरे-धीरे कमजोर हो जाती हैं और हमें अपच की समस्या होती है। इसलिए आपको अधिक मात्रा में कच्चे फल और सब्जियां खाना फायदेमंद होता है। इसके अलावा तीसरी ध्यान देने वाली चीज है पानी का टीडीएस। क्या आप जानते हैं कि नारियल पानी जैसी प्राकृतिक चीज का टीडीएस 360 होता है और आजकल हम अपने घरों में 100 के नीचे के टीडीएस का पानी पी रहे हैं। कम टीडीएस का पानी आपकी प्यास तो बुझा सकता है, लेकिन वह आपके पाचन का हिस्सा नहीं होता। इसलिए अच्छे पाचन के लिए आपको कम से कम 300 से 360 टीडीएस का ही पानी पीना चाहिए। अगली और चौथी चीज है पान, तंबाकू और गुटखे का सेवन बंद करना। दरअसल पाचन की शुरुआत हमारे मुंह से होती है, जहां भोजन में लार के साथ पाचक रस मिलकर पाचन को आसान बनाते हैं। जब हम पान, तंबाकू और गुटखे का सेवन करते हैं तो हम अनजाने में ही अपने पाचन को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, क्योंकि हम बहुत सारी लार तो थूक देते हैं। इसलिए अच्छे पाचन के लिए आपको इन चीजों से दूरी बनाकर रखनी चाहिए। अंतिम और पांचवी चीज है फिजिकली एक्टिव रहें। व्यायाम न करना और फिजिकली एक्टिव न रहने के कारण हमारी आंतें कमजोर हो जाती हैं और इसी वजह से मोशन नहीं बन पाता। अपने पेट को मजबूत करने के लिए आपको कम से कम 30 से 40 मिनट की एक्सरसाइज और दिन में आपको जब भी मौका मिले कुछ न कुछ काम जरूर करें, फिजिकली एक्टिव रहें। ऐसा करने से आपको नींद भी अच्छी आएगी और आपकी आंतें भी मजबूत होंगी, परिणाम स्वरूप आपका पाचन भी अच्छा होगा। दीर्घकाल में इन पांचों चीजों को करने से आपको फायदा होगा, लेकिन इंडाइजेशन कब हो जाए यह किसी को पता नहीं है। अपच की समस्या से निपटने के लिए बाजार में विकल्पों की कोई कमी नहीं है, लेकिन अगर आप इनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको उसमें आर्टिफिशियल कलर, फ्लेवर और पैराबिन बड़े आराम से मिल जाएंगे। इसीलिए आपको अपच के लक्षणों से निपटने के लिए जब कोई औषधि चुनना हो तो इंग्रेडिएंट लिस्ट को आपको बड़े ध्यान से पढ़ना चाहिए। आपकी इसी समस्या को दूर करने के लिए मैंने आपके लिए चुने हैं सात अपच दूर करने वाली आयुर्वेदिक औषधियां। तो आइए अब बात करते हैं नंबर सेवन की आयुर्वेदिक औषधि के बारे में, जो है डाबर हिंगवाष्टक चूर्ण। यदि आपका भोजन ठीक से न पच रहा हो, गैस बनने और पेट फूलने की समस्या हो तो आपको हिंगवाष्टक चूर्ण का प्रयोग करने से फायदा होगा। हिंगवाष्टक चूर्ण का प्रयोग प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में भी सुरक्षित होता है। सेवन के दिशा निर्देश आपको डिब्बे पर साफ-साफ लिखे मिल जाएंगे। और नंबर छह पर मैंने रखा है डाबर अविपत्तिकर चूर्ण को। असमय भोजन करने या पेट में ज्यादा अम्ल यानी एसिड बनने के कारण होने वाली इंडाइजेशन में यह काम आता है। इसके सेवन से गले में होने वाली जलन आसानी से दूर होती है। अविपत्तिकर चूर्ण का सेवन प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में सुरक्षित होता है। कब, कैसे और कितना आपको इसका सेवन करना है, यह जरूरी जानकारी आपको पैक पर लिखी हुई मिल जाएगी। और आइए अब बात करते हैं नंबर फाइव के ब्रांड की, जो है बैद्यनाथ त्रिफला चूर्ण। आयुर्वेद में लैक्सेटिव यानी विरेचक तीन प्रकार के होते हैं, सामान्य, मध्य और तीव्र। त्रिफला एक सामान्य लैक्सेटिव है। इसको, इसका सेवन आपको तब शुरू करना चाहिए जब आपका मोशन खुलकर न होता हो। त्रिफला का सेवन आपको भोजन के पश्चात गुनगुने पानी से करना चाहिए। इसके बाद नंबर चार का ब्रांड है डाबर लवर भास्कर चूर्ण और बैद्यनाथ इसबगोल। ये माइल्ड लैक्सेटिव की श्रेणी में आते हैं। अगर आपको दिन में बार बार अपच के साथ प्रेशर महसूस होता हो या भोजन करने के तुरंत बाद आपको फ्रेश होने की जरूरत महसूस होती हो तो इन लक्षणों में आपको इन दोनों में से किसी एक ब्रांड का उपयोग करना चाहिए। इसका सेवन आपको रात में भोजन के पश्चात गुनगुने पानी के साथ करना चाहिए। नंबर तीन पर मैंने रखा है सॉफ्टोबैक बाउल रेगुलेटर। अगर आप डायबिटिक हैं तो सॉफ्टोबैक एसएफ या कायम चूर्ण। ये तीव्र लैक्सेटिव होते हैं। इनका सेवन उन्हीं लोगों को करना चाहिए जिनको एक दिन गैप के बाद मोशन आता है, क्योंकि अगर मोशन है तो इमोशन है। पर ध्यान रखिएगा कि इसमें इसबगोल और सनाए ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल की गई है और इनका सेवन आपको रोज रोज नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपको इसके सेवन की आदत पड़ सकती है। साथ ही इन ब्रांड्स के सेवन के बिना आपको मोशन आने में समस्या भी हो सकती है। और आइए अब बात करते हैं नंबर टू के ब्रांड की, जो है पतंजलि चंद्रकादिवटी। अगर आपको भोजन करने का मन नहीं करता, ठीक से भूख नहीं लगती और अपच की भी समस्या बनी रहती है, तो आपको पतंजलि चंद्रकादिवटी की दो दो गोलियां दिन में तीन बार अवश्य खानी चाहिए। और नंबर वन के ब्रांड के बारे में बात करने से पहले मेरा आपसे अनुरोध है कि अगर आपको मेरा यह प्रयास अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इस विषय से संबंधित प्रश्नों के लिए आप कमेंट भी अवश्य कीजिएगा। और आइए अब जानते हैं नंबर वन के ब्रांड के बारे में, जो है डाबर अभयारिष्ट। किसी भी प्रकार के अपच के लिए डाबर अभयारिष्ट का सेवन फायदेमंद होता है, इसीलिए इस ब्रांड को मैंने नंबर वन पर रखा है। इसका उपयोग आप लंबे समय तक भी कर सकते हैं, इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। पाइल्स के रोगियों के लिए भी abhayarishta का सेवन फायदेमंद होता है। घर में आए दिन होने वाली अपच की समस्या को दूर करने के लिए यह बहुत ही उपयोगी आयुर्वेदिक औषधि है, क्योंकि इसका दाम भी कम है और साथ ही इसकी सेल्फ लाइफ भी दस साल की है। बिना किसी हानिकारक इंग्रेडिएंट के यह सुरक्षित तरीके से आपके अपच की समस्या को आसानी से दूर कर सकता है। और आप मुझे कमेंट करके यह जरूर बताइएगा कि आप भविष्य में किन आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में और वीडियो देखना चाहते हैं। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। वीडियो को देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार।